तो गाइस आखिरकार वो दिन आ चुका है। आज दिन है मेरी सैलरी आने का। मैं काम करता हूँ इस पेट्रोल पंप पर। यहाँ पर जो भी लोग आते हैं, मैं उनका पेट्रोल भरता हूँ। और आज आखिरकार वो दिन आ चुका है जिस दिन मुझे मेरी सैलरी मिलेगी और अपनी सैलरी से मैं बहुत मज़े करने वाला हूँ। चलो फटाफट से अपने बॉस के पास चलते हैं। अरे बॉस, मुझे मेरी सैलरी दे दो।
franklin, मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें जॉब से निकाल रहा हूँ। कल से नहीं बल्कि अभी से इस पेट्रोल पंप को छोड़ के तुम चले जाओ।
अरे सर क्यों? मैंने क्या किया?
तुम्हारी वजह से मेरा पेट्रोल पंप नहीं चल पा रहा। जितने भी लोग आते हैं वो तुम्हें देखकर डर जाते हैं और बोलते हैं, इतना काला लड़का, उसकी वजह से वो यहाँ से पेट्रोल नहीं बनाते।
अरे तो सर इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? मैं काला हूँ तो।
तुम सिर्फ़ काले नहीं, तुम बहुत ही ज़्यादा काले हो, इसलिए मैं तुम्हें जॉब से निकल रहा हूँ। निकल जाओ यहाँ से।
अच्छा ठीक है सर, मैं चला जाऊँगा, मेरी सैलरी तो दे दो।
कौन सी सैलरी? मैंने तुम्हें जॉब से निकाल दिया, इसलिए तुम्हें सैलरी भी नहीं मिलेगी।
अरे सर पर ये तो पिछले महीने की सैलरी है, पिछले महीने तो मैंने ढंग से काम किया था ना, मेरी सैलरी दे दो।
मैं तुम्हें जानता नहीं हूँ, कौन हो तुम?
अरे सर क्या बोल रहे हो, मैं आपके यहाँ पे काम करता था।
मैंने तो तुम्हें पहली बार देखा है। मेरे यहाँ पर सिर्फ़ दो ही जने काम करते हैं, चिंटू और मिंटू, और कोई काम नहीं करता।
अरे सर ये क्या बोल रहे हो? अरे चिंटू मिंटू तुमने तो सुना था। अरे चिंटू मिंटू तुमने तो अभी भी सुना कि इसने मुझे जॉब से निकाला, बताओ इसको।
अरे क्या ऐसा कब हुआ? हमें तो कुछ नहीं पता। हाँ हाँ हमें भी नहीं पता।
मैं समझ गया, ये तुम सबका प्लान है मुझे पैसे दिए बिना जॉब से निकालने का। मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा, ये ले चिंटू पिंटू तुम भी लो, तुम्हारी ऐसी की तैसी। चलो यहाँ से फटाफट से निकल जाते हैं। तो गाइस मेरे बॉस ने मुझे जॉब से निकाल दिया और पिछले महीने की सैलरी भी नहीं दी। अब मैं क्या करूँगा मुझे समझ नहीं आ रहा। मेरा बैंक अकाउंट का बैलेंस बिल्कुल जीरो है। मैंने सोचा था जब मुझे सैलरी मिलेगी तब मैं कुछ कर पाऊँगा, अपने घर का रेंट दूँगा, बिजली का बिल भरूँगा, पर मेरे पास तो एक रुपया भी नहीं है। अब मैं क्या करूँगा, कैसे रहूँगा?
अरे चलो चलो चलो, वो रहा franklin, पकड़ते हैं इसको। और franklin क्या हाल है?
अरे कौन हो तुम, मुझे परेशान मत करो, मैं वैसे ही बहुत परेशान हूँ।
अच्छा बहुत परेशान है तो आजा फिर और परेशान करते हैं। चुपचाप अपने हाथ ऊपर कर ले।
अरे कौन हो तुम, क्या हो गया?
हमारे बॉस ने तुझे बुलाया है, उनको तुझसे कुछ काम है। चल फटाफट से गाड़ी के अंदर बैठ, वरना तेरा भेजा खोल दूँगा। चल चल जल्दी जल्दी गाड़ी में बैठ।
अरे पर तुम लोग हो कौन, मैंने क्या किया?
अरे बिड़ू सब पता चल जाएगा, बस गाड़ी में तो बैठ।
अरे गाइस ये लोग कौन है, मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा।
बिड़ू तेरे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी काम है, हमारे बॉस तुझे बताएँगे क्या काम है। ए बिड़ू देख, हम अपने बॉस के घर पर आ गए और यहाँ पर तुझे तेरा काम मिलने वाला है। आजा बिड़ू। बॉस मैं franklin को ले आया।
ए ड्राइवर जल्दी जल्दी अपने बॉस को बुला। ए ड्राइवर जल्दी से अपने बॉस को बुला।
अरे क्या बोल रहे हो, यही हमारे बॉस है।
सॉरी बॉस।
हाँ franklin, तुम्हारा नाम बहुत सुना है मैंने। तुम बहुत ही बड़ी बड़ी चोरियाँ करते हो।
अरे नहीं सर, वो तो मैं पहले करता था, अब वो सारा काम मैंने छोड़ दिया है। अब मैं बिल्कुल ढंग से एक अच्छे आदमी तरह जॉब करता हूँ।
क्या? फिर तो तुम हमारे किसी काम के नहीं हो। गोली मार दो उसको।
नहीं नहीं नहीं, गोली मत मारना। अरे करता हूँ करता हूँ, चोरी करता हूँ, कभी कभी कर लेता हूँ पर किसी को बताना मत।
बहुत बढ़िया franklin, तो तुम्हें मेरे लिए एक बड़ी चोरी करनी पड़ेगी।
क्या चोरी? कौन सी चोरी?
वो सब मैं तुम्हें बाद में बताऊँगा, पहले बताओ चोरी करोगे कि नहीं, और अगर मना किया तो गोली मार दूँगा।
अरे ये क्या बात हुई, पहले पूछ रहे हो चोरी करोगे कि नहीं, और कोई ऑप्शन भी नहीं दे रहे हो हाँ बोलने के अलावा। हाँ मैं चोरी करूँगा।
बहुत बढ़िया, अगर तुमने ये चोरी सक्सेसफुली कर ली तो मैं तुमको बहुत ही अमीर बना दूँगा।
अरे ऐसी कौन सी चोरी करनी है मुझे?
आजा लड़के मेरे साथ, मैं तुझे बताता हूँ कहाँ पर चोरी करनी है।
अरे ये क्या, यहाँ पर क्या मुझे गेम खिलाने लेके आए हो?
अरे बच्चे, ये तो सिर्फ हमारा बाहर का गेमिंग जोन है, पर असली जगह इधर है।
मैनेजर ऑफिस में?
अरे आ तो सही, मैं तुझे दिखाता हूँ। यहाँ पर हमारा सीक्रेट अड्डा है, किसी को बताना मत।
अरे आप क्या यहाँ पर गेम खेलोगे?
खुल जा सिम सिम।
अरे ये क्या, ये तो पूरा का पूरा उधर चला गया।
आजा बच्चे, ये है हमारा सीक्रेट बेस जहाँ पर हम सारी की सारी चोरियाँ प्लान करते हैं। बच्चे, यहाँ पर हमने सब का सब प्लान कर लिया है। हर एक चीज, कौन सा वेपन, कौन सी गाड़ियाँ, कहाँ पर चोरी होगी, मैं तुझे सब बताता रहूँगा। और तुझे चोरी करनी है डायमंड कसिनो में।
क्या डायमंड कैसीनो? अरे उधर तो बहुत ही ज्यादा सिक्योरिटी होती है।
हाँ बच्चे, जितनी ज्यादा सिक्योरिटी उतना ज्यादा पैसा, इसलिए तुझे डायमंड कसिनो में चोरी करनी होगी।
अच्छा, अगर मैंने चोरी कर ली तो मुझे कितना पैसा मिलेगा?
बच्चे, तुझे दो चीज मिलेगी। सबसे पहली, हम तुझे जिंदा छोड़ देंगे। दूसरी चीज, जितना तूने माल चुराया दस परसेंट तेरा।
क्या सिर्फ दस परसेंट? मुझे चाहिए पचास परसेंट।
क्या पचास परसेंट?
हाँ पचास परसेंट।
वो नहीं हो सकता। चल ग्यारह परसेंट दिया।
नहीं चालीस।
नौ परसेंट।
चलो तीस।
आठ परसेंट।
अरे कम क्यों कर रहे हो?
जितना बोलेगा उतना कम। अब सात परसेंट।
अच्छा ठीक है, डन डन डन, सात परसेंट।
ठीक है बच्चे, चलो चोरी शुरू करते हैं।
तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो मैं इस ट्रक के अंदर आ चुका हूं और इस ट्रक में हमें जाना है डायमंड कसिनो में। ये चोरी सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाली है कि मुझे नहीं पता था कि डायमंड कसिनो के अंदर चोरी होने वाली है। और डायमंड कसिनो में तो सही में बहुत ही ज्यादा पैसा मिलने वाला है उसमें से सात यानी सेवन परसेंट मुझे मिलने वाला है। तो गाइस यार अभी आप देख सकते हो ये है डायमंड कसिनो और हम यहाँ पर आ चुके हैं और हम इनकी सिक्योरिटी बन के आए। तो हम यार मेन गेट से नहीं जाना, पीछे वाले गेट से जाना है अंदर। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं। इनको लग रहा है कि हम इनकी सिक्योरिटी है, पर इनको नहीं पता है हम कोई सिक्योरिटी विक्योरिटी नहीं है, हम इनके डायमंड कसिनो के अंदर चोरी करने आए हैं। तो चलो यार फटाफट से अभी कसिनो के अंदर हम घुस चुके हैं और यहाँ पर पूरी की पूरी सिक्योरिटी के लिए एंट्रेंस है, यहाँ पर और कोई भी नहीं आ सकता। और मैं इनकी गाड़ी में आया तो इनको लग रहा है कि मैं भी सिक्योरिटी वाला हूं, तो फटाफट से यहाँ पर रोक देते हैं। तो गाइस सर अब यहाँ पर सिक्योरिटी चेक हो रहा है गाड़ियों का और मेरा भी। हमने अपने लिए फेक आईडी भी बनवा ली थी जिससे हमारा सिक्योरिटी स्कैन पूरा का पूरा पार हो जाए। और ये अंकल अभी तक सिक्योरिटी स्कैन कर रहे हैं। अंकल छोड़ दो, मैं रोज आता हूं यहाँ पर। चलो गाइस सर अब यहाँ पर सिक्योरिटी स्कैन हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया। फटाफट से अपनी ट्रक को लेकर जाते हैं और यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। तो गाइस फटाफट से गाड़ी से उतरते हैं और आपने अभी भी देखा होगा कि मैं टकला हो चुका हूं और मेरी दाढ़ी आ चुकी है, मतलब सर के बाल मुंह के ऊपर कैसे आ गए। तो मैंने अपना पूरा का पूरा भेस बदल के आया हूं, मास्क वास्क पहन के आया हूं ताकि मुझे कोई बाद में पहचान ना पाए इस चोरी के। तो फटाफट से चलते हैं अंदर, इस खतरनाक सी चोरी को करते हैं ताकि हम सारे डायमंड कसिनो को लूट के बहुत सारा पैसा कमा पाए। तो चलो यार फटाफट से बिना किसी देरी के अंदर चलते हैं, क्योंकि गाइस सारा का सारा कसिनो का पैसा इसी फ्लोर पर रखा जाता है और इसी फ्लोर पर हम आ चुके हैं चोरी करने। इन सबको लग रहा है कि मैं इधर पैसा डालने आया हूं क्योंकि मेरे दोनों ब्रीफ केस में पैसा है, ऐसा इनको लग रहा है, पर अंदर कुछ भी नहीं है, खाली ब्रीफ केस लेके घूम रहा हूं मैं। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अपन की कार्ड लगाएंगे जो कि हमें उसने दी थी। ये की कार्ड कहीं पर भी काम करता है, मास्टर की कार्ड इसका नाम है, किसी में भी लगाओ और वो लॉक खुल जाएगा। और ये गेट हमारा खुल चुका है। तो चलो यार फटाफट से अंदर भाग के चलते हैं क्योंकि अंदर सबसे बड़ी सिक्योरिटी आने वाली है।
आइए सर आइए, आप पैसे डालने आए हैं ना?
हाँ हाँ मुझे पैसे डालने हैं, सिर्फ फिफ्टी मिलियन डॉलर्स।
ओहो बहुत अच्छी बात है, आइए अभी सिक्योरिटी डोर खोल देता हूँ।
और ये हमारा गेट खुलने वाला है, इसका पासकोड हमको पता नहीं था, इस सिक्योरिटी गार्ड ने इसको खोल डाला और अब मैं इसको खोल डालूंगा। ये ले चलो गाइस इस सिक्योरिटी वाले को मार दिया और हम आ चुके हैं डायमंड कसिनो के अंदर चोरी करने उनके लॉकर में। यहाँ पर तो बहुत ही मजा आने वाला है। अब देखना कितना सारा पैसा, कितना सारा गोल्ड, डायमंड्स, पता नहीं क्या क्या हमें मिलने वाला है। जल्दी जल्दी लूटना शुरू करते हैं। ये क्या, यहाँ पर सबसे पहले मुझे कैश दिखा है, पर उसने मुझे बोला था अंदर जाने के लिए। जो ये और लॉकर्स बने हुए ना अंदर, इनमें और भी ज्यादा पैसा होता है, पर उसके लिए हमें इन्हें हैक करना पड़ेगा। तो फटाफट से इसको हैक करते हैं, इस फिंगरप्रिंट को मैच करते हैं ताकि हम इसके अंदर जा पाए। और ये डन। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम इसके अंदर आ चुके हैं और यहाँ पर ये खतरनाक सी पेंटिंग्स लगी हुई है जिनको हम चुराने वाले हैं। ये पेंटिंग सही में बहुत ही ज्यादा महंगी होती है, तो फटाफट से इसको काट लेते हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से। अच्छी तरह काटना पड़ेगा वरना जितनी ज्यादा गंदी तरह काटेंगे उतना ज्यादा प्राइस इसका गिरने वाला है। तो फटाफट से इसको यहाँ से काट के इसको बाहर निकाल लेते हैं। और ये पेंटिंग सही में बहुत ही ज्यादा महँगी होने वाली है। फटाफट से इसको बैग के अंदर डाल लेते हैं। और ये पेंटिंग थी four lakh seventy thousand dollar, मतलब लगभग पांच लाख डॉलर की ये पेंटिंग थी। इसको अपने बैग में डाल लिया। अब बाकी का पूरा का पूरा कसिनो लूट लेते हैं। बाकी के सारे लॉकर्स भी अपन हैक करेंगे जल्दी जल्दी, उससे पहले कि किसी सिक्योरिटी वाले या फिर डायमंड कसिनो वाले को पता चले। हम सारा का सारा पैसा, पेंटिंग्स, डायमंड, गोल्ड सब का सब लेके यहाँ से निकल लेंगे। पेंटिंग्स यार सबसे ज्यादा महँगी है, इसलिए मैं सबसे पहला ध्यान पेंटिंग्स में ही करूंगा, फिर बाकी चीजें उठाएंगे। तो फटाफट इस पेंटिंग को काट के डालते हैं अपने बैग में। और ये पेंटिंग भी बहुत ही ज्यादा महँगी होने वाली है, तीन चार लाख डॉलर की तो आराम से होगी। और यहाँ पर बहुत सारे डायमंड्स भी हैं, इनको भी फटाफट उठा लेते हैं क्योंकि डायमंड्स भी बहुत ही ज्यादा महँगे होते हैं। उसके बाद मैंने सारे के सारे डायमंड्स उठा लिए और जितनी पेंटिंग्स थी उनको भी जल्दी जल्दी काट काट के अपने बैग में डालना शुरू कर दिया, क्योंकि पेंटिंग्स डायमंड सबसे ज्यादा महँगे होते हैं। उसके बाद मुझे मिला बहुत सारा गोल्ड, फिर वो मैंने सारा का सारा गोल्ड भी उठा लिया। उसके बाद बहुत सारा कैश भी उठा लिया, क्योंकि कैश भी बहुत ही जरूरी थी। जितना कैश था हमने वो सारा का सारा अपने बैग में भर लिया। अभी तक मेरे पास फाइव मिलियन डॉलर्स हो चुके थे, पर अभी भी पूरा डायमंड कसिनो लूटना बाकी था। उसके बाद कैश, गोल्ड, पेंटिंग्स, डायमंड, हमें जो भी मिला हम सब लूटते गए, पूरे के पूरे डायमंड कसिनो को लूट लिया। और अब टाइम आ चुका है यहां से निकलने का, क्योंकि हमने पूरा का पूरा लूट लिया, एक रुपया भी नहीं छोड़ा, एक मूर्ति, पेंटिंग, डायमंड, गोल्ड, कैश कुछ भी नहीं छोड़ा, सारा का सारा लूट लिया। अब फटाफट से अपना की कार्ड यहां पर लगाते हैं क्योंकि हमें यहां से निकलना है। और गाइजर हमारी डायमंड कसिनो की हीस्ट बस सक्सेसफुल होने वाली है, बस यहां से कैसे भी करके बाहर निकल जाए। जल्दी जल्दी यहां से निकलते हैं क्योंकि हमें मिल चुके हैं टोटल 400 मिलियन डॉलर्स, मतलब पेंटिंग्स, डायमंड और गोल्ड में। इन सबको हम कैश करवा के 400 मिलियन डॉलर्स ले सकते हैं। तो फटाफट से डायमंड कसिनो से बाहर निकलते हैं। तो गाइस सर अभी सारे के सारे कसिनो वालों को पता चल चुका है कि यहाँ पर खतरनाक सी चोरी हुई है, इसलिए मैं यहाँ पर कपड़े चेंज करने आ चुका हूँ। तो यहाँ पर हमने अपने कपड़े चेंज कर लिए और मैं अब एक डायमंड कसिनो को प्रोटेक्ट करने वाला पुलिस वाला बन चुका हूँ। सारे के सारे पुलिस वाले बिल्डिंग्स में आ चुके हैं, तो मैं भी पुलिस वाला बन चुका हूँ। और अब मैं यहाँ से आराम से निकल लूंगा, कोई मुझे देख नहीं पाएगा, कोई मुझे ढूंढ नहीं पाएगा। इन सबको लगेगा कि मैं भी पुलिस वाला हूँ। अरे चोर आ गया, चोर, उसको पकड़ो, कहां पर है वो चोर? क्या ही पागल बनाया इनको। चलो गाइस सर हमारा यहाँ पे काम हो गया, फटाफट से यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। और हम आ गए डायमंड कसिनो से बाहर, किसी को कुछ पता नहीं चला और सारे के सारे पैसे भी हमने चुरा लिए। तो गाइस सर अभी हम डायमंड कसिनो से निकल चुके हैं और हर जगह पुलिस पुलिस आ चुकी है। ये तो बहुत ही जल्दी आ गई, वैसे कभी टाइम पर नहीं आती, पर आज तो इतनी सारी पुलिस आ चुकी है। जल्दी से गाड़ी में बैठते और यहाँ से निकलते हैं। उन गुंडों के बॉस ने मुझे बताया था कि यहाँ पर गाड़ी खड़ी रहेगी, पर उसने बोला था पुलिस को आने में दस मिनट लगेंगे, पर यहाँ पर तो ऑलरेडी पुलिस आ चुकी है। हमें कैसे भी करके पुलिस से एस्केप करवानी पड़ेगी, तब ये चोरी सक्सेसफुल होगी। अगर पुलिस वालों ने पकड़ लिया तो उनके बॉस को कुछ नहीं होगा, पर मुझे कम से कम सौ सालों के लिए जेल में डाल देंगे, मतलब हमेशा हमेशा के लिए। और मुझे जेल में नहीं जाना, इसलिए मुझे कैसे भी करके पुलिस से एस्केप करना ही होगा। तो जल्दी जल्दी पुलिस एस्केप करवाते हैं ताकि हम उन चोरों के बॉस को उनके पैसे दे पाए, और तभी हमें वो छोड़ेंगे, वरना अगर इन पुलिस वालों ने मुझे नहीं पकड़ा तो वो हमें मार देगा।
A few moments later.
अरे वो franklin बड़ू बस आता ही होगा सारा का सारा पैसा लेके, इसलिए मैं ये खतरनाक चार ट्रक्स भी लेके आ गया हूँ। इनमें सारा पैसा भर के हम यहाँ से चले जाएँगे। मेरे पास तो बहुत सारा पैसा आने वाला है, बस वो franklin जल्दी से आ जाए।
हेलो, मैं आ गया। मुझे पता है उस बॉस ने बोला था कि सारे के सारे पैसे लेके आना, पर मैं एक रुपया भी नहीं लेके आया, क्योंकि गाइसर उसने मुझे बोला था कि सिर्फ सेवन परसेंट देगा, और सेवन परसेंट से मेरा क्या होगा। तो मैंने पहले सोचा था कि मैं भाग जाता हूं, पर फिर मैं सोचा मैं कहां भागूंगा, ये कहीं ना कहीं मुझे इसके गुंडे ढूंढ ही लेंगे, इसलिए मैंने सोचा है उनको मारने का। अगर उनको एक बार मार दिया तो, तो कहीं भागने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी और इनको बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाले। तो ये सारे के सारे लोग वहां पर आ चुके हैं और यार खुद की ट्रकें भी लेके आए। इसको लगता है कि इसको बहुत सारा पैसा मिलेगा और ये ट्रक्स में भर के जाएगा, पर इसको पता नहीं है इसको एक रुपया भी नहीं मिलने वाला। तो let's go, फटाफट से अपनी गन निकालते ही खतरनाक सी स्नाइपर में खरीद कर लेके आए उन पैसों से। इन सबको मारना शुरू करते हैं। वन टू थ्री फोर और ये फाइव।
अरे ये गोलियां कहां से आ रही है? जल्दी जाकर देखो।
अरे काइजर यहाँ पर तो बहुत सारे जने ये ले, इसलिए मैं एक खतरनाक सी मिनी गन भी लेकर आया, तो फटाफट से मिनी गन के मुंह पर चलाते हैं। अरे ये लोग कहां कहां से आ रहे हैं, जाओ यहाँ से, क्यों परेशान कर रहे हो। लगता है आरपीजी अपनी निकालनी पड़ेगी। मैंने सोचा था ऐसा कभी भी हो सकता है, इसलिए मैं पूरा तैयार होकर आया था। आरपीजी, मिनी गन, सारी की सारी गन जितनी वेपन शॉप में थी वो सारी की सारी खरीद ली, और आर्मर भी मैंने बहुत ही अच्छे अच्छे खरीद लिए थे ताकि मुझे गोली लगे तो भी मुझे ज्यादा कुछ हो नहीं। ये लो आरपीजी खाओ, आरपीजी खाओ, खाओ खाओ खाओ, सारी आरपीजी खा लो। ये ये ले टकले।
अरे ये क्या franklin, तुमने ये क्या कर दिया? तुमने मेरे साथ धोखा किया franklin.
मैंने कोई धोखा वोखा नहीं किया। अगर तू मुझे ज्यादा परसेंट देता तो मैं ये नहीं करता, पर तूने मुझे सिर्फ सात परसेंट देने को बोला। अब मैंने तेरे सारे गार्ड्स को मार दिया, अब तेरी बारी आ चुकी है।
franklin, franklin मेरी बात सुनो, भले मुझे एक रुपए मत दो, पर मुझे छोड़ दो franklin, मुझे छोड़ दो।
छोड़ दूं? ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता। इसलिए ये तू बॉम्ब का, अगर तू थोड़ा सा भी हिला तो अभी की अभी ब्लास्ट कर दूंगा, और नहीं हिलेगा तो थोड़ी देर बाद ब्लास्ट करूंगा। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं, हमारा काम यहाँ पर हो चुका है। अपनी स्नाइपर निकालेंगे और वन टू थ्री। और ये इसी के साथ उन गुंडों का बॉस भी मर चुका है और इनके सारे के सारे गुंडों को भी मार दिया। ये सोच रहे थे कि इनको बहुत सारा पैसा मिलेगा, ये बहुत ही अमीर हो जाएंगे, पर इनको एक रुपया भी नहीं मिला और सारा का सारा पैसा मेरा हो चुका है। क्या आप मेरा बैंक बैलेंस देखना चाहोगे? ये देखो 400 मिलियन डॉलर जो कि हमने चुराए डायमंड कसिनो से। अगर मैं इसकी बात सुन के 7% ले लेता तो मुझे सिर्फ यहाँ 4-5 मिलियन डॉलर्स मिलते, पर अभी मुझे पूरे के पूरे 400 मिलियन डॉलर्स मिल चुके हैं। और ये गाड़ी अभी इसलिए मैंने चुराई क्योंकि मैंने एक रुपया अभी तक खर्च नहीं किया, ना प्लेन लिए कोई गाड़ी लिए ना कोई घर लिया है, पर वो अभी के अभी करेंगे। तो चलो फटाफट चलते हैं, बहुत सारी चीजें खरीदते हैं ताकि हम ये चुराया हुआ पैसा खर्च कर सके। तो गाइस सर अभी मैं आपको लेके जाने वाला हूं हमारे नए नए घर में, घर नहीं पेंट हाउस। हमारा जो घर है वो बिल्डिंग के ऊपर बना हुआ है, इसलिए उसको पेंट हाउस बोलते हैं। पता नहीं क्यों बोलते हैं, मैं बोलते हैं तो बस मानना पड़ता है। चलो फटाफट से अपनी गाड़ी को यहाँ पर पार्क लगा देते हैं क्योंकि यहाँ पर हमारा खतरनाक सा गैराज बिल्कुल रेडी हो चुका है। हमारे पास एक खतरनाक सी मर्सिडीज, एक और एक लैम्बोर्गिनी, एक और लैम्बोर्गिनी और एक और लैम्बोर्गिनी, और यहाँ पर भी दो तीन खतरनाक खतरनाक गाड़ियां खड़ी है। तो गाड़ियां तो हमारे पास बहुत अच्छी अच्छी है, पर हमारा घर इससे भी ज्यादा तगड़ा है। तो फटाफट से चलते हैं लिफ्ट में अपने घर पर, आपको दिखाता हूँ ये कितना ज्यादा खतरनाक होने वाला है। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो हम आ चुके हैं अपने फ्लोर पर। हमारा फ्लोर है टॉप फ्लोर, मतलब हम बिल्डिंग के सबसे ऊपर वाले फ्लोर पर रह रहे हैं। अभी आपको दिखाता हूं बाहर चल के जल्दी से। ये देखो यहां से लॉस सैंटोस का पूरा का पूरा व्यू आता है। इसके ऊपर कुछ भी नहीं है, मतलब इसके ऊपर रूफ है डायरेक्ट, वो भी हमारी है। उधर भी चलेंगे, पर सबसे पहले अपना घर देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले ये हमारा खतरनाक सा बड़ा सा किचन। पहले वाले घर में हमारे पास यार किचन के नाम पे एक छोटा सा बाथरूम था, पर अब यार हमारा किचन बहुत ही ज्यादा बड़ा हो चुका है। वहां से ऊपर जाने का रास्ता है, बाद में चलेंगे। अभी देखते हैं हमारे पास और क्या क्या है। यहाँ पर एक छोटा सा बार बना हुआ है, वहां पर किचन, यहाँ पर बार, और यहाँ पर बीच यार ये लिविंग रूम खतरनाक सा बना हुआ है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगता है। सारे के सारे डोर्स यार ऑटोमेटिक है। और ये रहा हमारा सबसे पहला बेडरूम। यहाँ से भी लॉस सैंटोस का बहुत ही मस्त व्यू आता है, सारी की सारी चीजें दिखती है लॉस सैंटोस की। अब चलते हैं अपन अपने दूसरे बेडरूम में जो कि बहुत ही ज्यादा बड़ा है उस वाले से भी। यहाँ पर अपना बढ़िया सा बेडरूम, यहाँ पर आराम से सो सकते हैं, पर अभी सोना नहीं है। यहाँ पर अपना ऑफिस है जहां पर काम कर सकते हैं। सामने लॉस सैंटोस का बढ़िया सा व्यू आता है और यहाँ पर जाके अपना मस्त सा बाथरूम है, वो भी इस खतरनाक बाथ टब के साथ। फटाफट से कमेंट करके बताओ आपको शावर ज्यादा अच्छा लगता है, जैसे कि अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैं शावर ले रहा हूँ, या फिर आपको बाथ टब ज्यादा अच्छा लगता है। फटाफट से कमेंट करके बता देना। देखते हैं हमारे पास घर में और क्या क्या चीजें है। यहाँ पर डाइनिंग टेबल है, यहाँ बैठ के पिज्जा खाओ आराम से मजे करो। और यहाँ से बाहर जाने का रास्ता है, यहाँ पर फुल पार्टी वार्टी कर सकते हैं, पार्टी एरिया हमने बना रखा है। और इस वाली बालकनी में हमारे पास ये खतरनाक सा बड़ा स्विमिंग पूल भी है, यहाँ पर आराम से स्विमिंग करो, फुल मजे करो।
यहाँ पर बैठ के टीवी भी देख सकते हैं और इधर यार छोटा वाला स्विमिंग पूल, इधर गरम गरम पानी आता है और यहाँ पर बैठ के पूरे लॉस सैंटोस के व्यू के मजे ले सकते हैं। तो देखते हैं हमारे पास और क्या क्या है। ये घर सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और ये घर मैंने खरीदा 200 मिलियन डॉलर्स का। 100 मिलियन डॉलर का ये ऊपर वाला फ्लोर और बाकी 100 मिलियन डॉलर की वो पार्किंग। तो 200 मिलियन डॉलर्स हमने खर्च किए। यहाँ पर ये बड़ा सा सोफा है, यहाँ पर बैठ के आराम से टीवी देख सकते हैं। तो सारी की सारी चीजें हम इस घर में कर सकते हैं जो जो हम करना चाहते हैं। यहाँ पर एक और बाथरूम है और वहां पर हमारे दोनों बेडरूम तो हमने देख ही लिए। चलो अब ऊपर चलने की बारी। हमारा ऊपर मस्ती रूफ है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। चलो फटाफट से आपको ऊपर लेकर चलते हैं। यहाँ पर सीढ़ी है, यहाँ से ऊपर जाओ और हम आ गए हमारे खतरनाक से टॉप फ्लोर पर। मतलब टॉप फ्लोर तो वो था, ये है रूफ। यहाँ पर बैठ के पार्टी कर सकते हैं। यहाँ पर देखो डाइनिंग टेबल भी लगा दिया, यहाँ पर लेट के आराम से मजे भी कर सकते हैं। डीजे हमने लगा दिया गाने बजाने के लिए। और ये रहा हमारा खतरनाक सा हेलीकॉप्टर। इस हेलीकॉप्टर में हम मजे कर सकते हैं। ये हेलीकॉप्टर मैंने खरीदा 10 मिलियन डॉलर्स का और वो सारी की सारी गाड़ियां मिला के 90 मिलियन, मतलब यार मैंने टोटल 300 मिलियन डॉलर्स खर्च कर दिए। पर अभी भी मेरे पास 100 मिलियन डॉलर्स बचे, तो उन 100 मिलियन डॉलर का क्या करूं फटाफट से कमेंट करके बताना कि मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आ रहा। और ये मेरा खतरनाक सा घर आपको कैसा लगा? ये पूरी बिल्डिंग के ऊपर हमारा मस्त सा फ्लोर है, सबसे नीचे हमारी पार्किंग है। फटाफट से कमेंट करके बताना कैसा लगा आपको हमारा घर। तो गाइस सर आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो तो लाइक कर देना, चैनल पर तो सब्सक्राइब कर देना, बताना इसकी वीडियो फटाफट से कमेंट करके बता दो। और गाइस सर Instagram और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वहां पे जाके ज्वाइन फॉलो करना और 100 मिलियन डॉलर से मैं और क्या क्या खरीदूं वो बताना बिल्कुल भी मत भूलना। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।